नमस्कार शिक्षार्थियों, आज हम वस्त्र की अच्छी फिटिंग को प्रभावित करने वाले कारकों के बारे में बातचीत करेंगे। जैसा कि पिछले अध्याय में हमने अच्छी फिटिंग को प्रभावित करने वाले मानकों के बारे में बातचीत करी थी, जो कि बैलेंस और आपके सेट, ग्रेन, लाइन एटसेट्रा थे। आज हम बात करते हैं कि जो फैक्टर्स हमारे कपड़ों की अच्छी फिटिंग को प्रभावित करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कपड़े की अच्छी फिटिंग को परिभाषित करना कैसे है, कैसे कर सकते हैं और कैसा इसको करना संभव है। जब हम अच्छी फिटिंग की बात करते हैं, उसमें कारक यह देखे जाते हैं कि जब हम कपड़ा या वस्त्र पहन रहे हैं तो वो हमें पहनने में, बैठने में, चलने में, उठने में अच्छी तरह से गतिविधि दे, कोई भी उसमें प्रतिरोधकता प्रदान ना करे। तो हम ये कह सकते हैं कि अच्छी फिटिंग में शामिल कुछ कारकों का आ, को देखकर उनका मूल्यांकन करके ताकि वो खुद तय कर सकें कि आपको वस्त्र किस तरह से फिटिंग चाहिए और कैसे वो आपको अच्छी फिटिंग प्रोवाइड कर सकता है। तो अब हम बात करते हैं कि ये कौन से कारक हैं जो हमारे वस्त्र की फिटिंग को प्रभावित करते हैं। जिसमें पहला है उपस्थिति, जिसको हम कहते हैं अपीयरेंस, कंफर्ट, डिज़ाइन और फैब्रिक। ये जो चार फैक्टर हैं ये हमारे वस्त्र की अच्छी फिटिंग को प्रभावित करते हैं। जब हम कहते हैं कि कोई कपड़ा हमारा अच्छा फिटेड है, उसका मतलब क्या है, वो हमें दिखने में अच्छा लगेगा। उसमें जो भी डिज़ाइन फीचर्स हमने ऐड करे हैं वो हमें अच्छी तरह से दिखाई पड़ेंगे। और जब हम किसी कोई भी गतिविधि कर रहे हैं उस वस्त्र को पहन के, जैसे चल रहे हैं, उठ रहे हैं, बैठ रहे हैं या झुक रहे हैं, तो वो कोई भी हिंड्रेंस को प्रोवाइड नहीं करेगा। तो जब कोई भी हिंड्रेंस नहीं दे रहा है, इसका मतलब है कि वो उसकी उपस्थिति, उसका अपीयरेंस अच्छा है। और जब हम उस वस्त्र को पहन रहे हैं तो कोई भी साइड सीम उसमें रिंकल्स फॉर्म नहीं होनी चाहिए, कोई स्ट्रेच नहीं आना चाहिए, कोई भी खिंचाव नहीं आना चाहिए। तो हम कहते हैं कि अच्छी उपस्थिति के लिए सभी डार्ट्स और सीम उचित स्थान पर होने चाहिए और वस्त्र में कोई भी खिंचाव या सिलवटें नहीं होनी चाहिए, कोई भी झोल नहीं आना चाहिए और कोई भी ढीला क्षेत्र नहीं होना चाहिए। जो भी हम वस्त्र पहन रहे हैं वो प्रॉपर ढंग से हमारे बॉडी में फिटेड होगा और उसमें जो भी डिजाइन फीचर्स ऐड करे हैं वो अच्छा अपीयरेंस देंगे और कोई भी हिंड्रेंस क्रिएट नहीं करेंगे। अब हम बात करते हैं सेकंड फैक्टर की, जो है हमारा कंफर्ट। जे कंफर्ट का मतलब क्या है, जब किसी वस्त्र को हम पहन रहे हैं या उतार रहे हैं तो वो उसमें कोई भी हिंड्रेंस नहीं होनी चाहिए और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। साथ ही साथ जब हमने वस्त्र को पहना हुआ है तो उसमें कोई भी हिंड्रेंस नहीं आनी चाहिए। जैसे कि जब हम चल रहे हैं, बैठ रहे हैं, उठ रहे हैं, तो हम कह सकते हैं कि ये वस्त्र हमें कंफर्टेबिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। जैसे कि हम जानते हैं हमारे वार्डरोब में बहुत सारे कपड़े होते हैं, बहुत अट्रैक्टिव कपड़े होते हैं, लेकिन हम सबको पहनना प्रेफर नहीं करेंगे अनटिल और अनलेस जब तक कि वो हमें एक कंफर्टेबिलिटी प्रोवाइड नहीं कर रहा है। तो परिधान को पहनने के बिना किसी भी सिलाई में खिंचाव से आप क्या ये चल नहीं सकते हैं, बैठ नहीं सकते हैं, झुक नहीं सकते हैं। तो झुकने में अगर सक्षम नहीं है तो ये कपड़ा आपके लिए, यह वस्त्र आपके लिए कंफर्टेबिलिटी प्रोवाइड नहीं कर रहा है। आराम के लिए मुख्य योगदान करता वस्त्र पहनने में सहजता रखता हो, वो सहजता प्रोवाइड करे, हमें ईज़ प्रोवाइड करे और जब हम कपड़े को उतार रहे हैं तो भी वो हमें ईज़ प्रोवाइड करना चाहिए। इसको ये नहीं कि जब हम कपड़ा पहन रहे तो उसे हमें खींचना पड़ रहा है या पहन रहे तो हमें खींच के पहनना पड़ रहा है, तो उसमें अगर ये प्रॉब्लम आ रही है तो वो कंफर्ट प्रोवाइड नहीं कर रहा है। तीसरा जो हमारा डिज़ाइन फीचर है वो है कि डिज़ाइन कैसा है। कपड़ा हमारा जो भी वस्त्र है वो तो या तो आपका बहुत ही क्लोज फिटेड होगा या लूज फिटेड होगा। तो एक परिधान की कुछ विशेषताएँ जो अच्छी फिटिंग के वस्त्र के लिए सूत्र हैं, जैसे परिधान की आकृति, उसका सिल्वेट कैसा है जो इसके रूप को परिभाषित करता है, जैसे कि वस्त्र की उपस्थिति कैसी है, उसमें वो जो भी हमारा कपड़ा है वो हमारे कमर में कैसे फिटेड है, हमारा वेस्ट में कैसा फिटेड है, अगर वो उसमें कुछ डिज़ाइन फीचर्स ऐड हैं या कुछ हमारी सीम लाइंस डिज़ाइंस उसमें डाली गई हैं तो उसकी फिटिंग कैसी आ रही है और जो हमारी सिलाई रेखा है वो कैसी जा रही है। सपोज़ एक हमारे प्रिंसेस पैनल का कोई डिज़ाइन है तो प्रिंसेस पैनल के डिज़ाइन में हमारी अपर सीम भी होती है, तो अपर सीम में कोई भी हमारी सिलवेट नहीं आनी चाहिए। और जो हमारी प्रिंसेस लाइन है जो हमारी आर्म होल से स्टार्ट होके ओवर टू बस जाके हमारी वेस्ट या हैम लाइन में एंड करती है, तो वो उसकी जो कर्व्स हैं वो प्रॉपर हैं या नहीं हैं, तो इससे हमें पता चलेगा कि हमारी डिज़ाइन कैसी है। अगर उसमें आपने सपोज़ कोई रफल्स डाली हैं या आपने प्लीट्स डाली है, टक्स डाली हैं, तो वो हमारे वस्त्र की डिज़ाइन को प्रॉपर दिखानी चाहिए और उनकी जो लोकेशन है वो प्रॉपर लोकेशन में होने चाहिए, जिससे कि हमारा डिज़ाइन प्रॉपर दिखाई पड़े और हमारे वस्त्र जो पूरा वस्त्र है, जो क्लोथिंग बन के आ रही है, वो प्रॉपरली डिज़ाइन के साथ दिखाई पड़े। इसके लूज फिटेड डिज़ाइन है वो हमारा क्या हमारी बॉडी को कंसील करेगा, हमारे जो कर्व्स हैं उनको नहीं दिखाएगा। और जो इसमें मेन फीचर क्या है, जैसे सपोज हमारा फुलनेस का जो प्रिंसिपल है जिसमें कि हम डार्ट्स या प्लीट्स या गैदर्स को डालते हैं, तो ये हमारे क्या चुस्त फिटिंग के गारमेंट्स में डालते हैं और जिससे कि हमारे जो बॉडी के कर्व्स हैं उसको वो कंसील करता है, छुपाता है। और जो हमारा लूज फिटेड है और जो टाइट फिटेड है, चुस्त फिटिंग के मतलब है कि tight fitted garments, tight fitted garments में कि वो हमारे कर्व्स लाइंस को दिखाएगा, उसमें जो भी हमारी सीम लाइंस हैं वो टूवर्ड्स टू our body होंगे, मतलब कि बॉडी से फिटेड होंगे, तो उनकी जो कर्व्स लाइन्स हैं वो प्रॉपर दिखाई देनी चाहिए। और लूज फिटेड में जो हमारे गारमेंट्स हैं वो हमारे बॉडी के कर्व्स को कंसील करेंगे और उसमें हम डिज़ाइन फुलनेस का प्रिंसिपल अप्लाई करते हैं। उसमें डिज़ाइन फीचर्स जो ऐड करते हैं वो है हमारे, जैसे कि उसमें हम डार्ट्स डाल रहे हैं या उसमें हम प्लीट्स डाले हैं, रफल्स डाले हैं और या उसमें हम गैदर्स डाल सकते हैं। जो हमारा लास्ट फैक्टर है वो है हमारा फैब्रिक। जब हम अच्छी फिटिंग की बात करते हैं तो अच्छी फिटिंग में फैब्रिक हमारा एक कारक है जो हमारे गारमेंट की फिटिंग को अफेक्ट करता है। तो अगर सपोज़ हमारा कोई डिज़ाइन फीचर है, सपोज़ हम डाल रहे हैं कोई गैदर्स डाली है, तो गैदर्स के लिए हम लाइट वेटेड कपड़ा लेंगे। लाइट वेट कपड़ा में हमारी रफल्स अच्छी तरह से उसमें अधेर करेंगी और वो हमारे डिज़ाइन में को अच्छी तरह से कैरी कर पाएंगी। और सपोज़ अगर हमारा हैवी वेट फैब्रिक है तो हैवी वेट फैब्रिक के लिए हम डार्ट्स का यूज़ कर सकते हैं, या सपोज़ हमें कोई कोट बनाना है उसके लिए हम लाइट वेट फैब्रिक को यूज़ नहीं करेंगे, उसके लिए हमारा हैवी वेट फैब्रिक यूज़ होगा। जैसे कि हम आ, देखते हैं कि जो भी हमारे ब्लेजर्स हैं या कोट्स हैं लेडीज़ या जेंट्स, उसमें हमारा हैवी वेट फैब्रिक होता है, क्योंकि जो उसमें डिज़ाइन फीचर्स होते हैं उसमें मेनली क्या है, जो हमारे डिज़ाइन फीचर्स होंगे वो सीम वाले होंगे और वो उसमें हमारे बॉडी से जो भी हमारे कंटूर्स हैं, इन the sense जो हमारे सिल्वेट्स हैं वो प्रॉपर दिखाई देनी चाहिए और जो डिज़ाइन फीचर्स हैं वो हमारे फैब्रिक को रन कर सकें, वैसे हमें फैब्रिक का सिलेक्शन करना पड़ेगा। और लाइट वेट फैब्रिक में जो हमारी डिज़ाइंस होंगी वो इस तरह से समायोजित होनी चाहिए कि वो उसको अच्छे से कैरी कर सके या उसमें हमें कोई लाइनिंग लगानी पड़े जिससे कि वो हमारे डिज़ाइन को कैरी कर सके। तो सिलेक्शन ऑफ फैब्रिक है हमारा डिज़ाइन के अकॉर्डिंग होना चाहिए, उसमें क्या डिज़ाइन फीचर्स डाल रहे हैं और क्या ओकेज़न है उसके अकॉर्डिंग हमें फैब्रिक का सिलेक्शन करना होगा। वो हमारे अच्छी फिटिंग का एक महत्वपूर्ण कारक है और जो हमारी फिटिंग को प्रभावित करेगा। अब मैं यह लास्ट में कहना चाहूँगी कि जो हमारे फैक्टर्स हैं जिसमें कि हमारा है कंफर्ट है, डिज़ाइन है, फैब्रिक है और साथ ही साथ उसमें हमारे जो हम डिज़ाइन फीचर्स डाल रहे हैं वो सभी को हमें अपने कपड़े के अकॉर्डिंग, डिज़ाइन के अकॉर्डिंग, ओकेज़न के अकॉर्डिंग देखते हुए करना चाहिए, जिससे कि हमारा गारमेंट अच्छी फिटिंग का बन सके। और जो हमें कैटलॉग्स दिए रहते हैं जब हम फैब्रिक परचेज़ करते हैं, उन कैटलॉग को भी हम रेफ़र कर सकते हैं डिज़ाइन के सिलेक्शन के लिए, जिससे हमें पता चलेगा कि कैसे हमारा कपड़ा अच्छी फिटिंग का बन सकता है और इंडिविजुअल बॉडी में फिट हो सकता है। धन्यवाद।